बुन्देल खंड का लोग जीवन बड़ा ही विचित रहे ऐसी लोग रीतियों और धार्मिक मानेता के समनमे से उपजी आस्था का प्रतीक है मा हुलका देवी की विदाई जिसको बुन्देल खंड में बड़ी धूम धाम के साथ जाना जाता है यह पुजा प्रतेक तीन वर्ष में जालोन के कोच नगर में बिना किसी चातिय भेदभाव के सभी भक्त गण शुबा यात्रा में शामिल होते हैं यह परंपरा सन 1913 से आज भी जारी है इस पुजा की तिहास के अनुसार 1913 में कोच नगर में एक ऐसी वहेंकर महामारी फैली थी जिसके हालात ऐसे थे कि शमशान में दो शवों का अंतिम संसकार संपन नहीं हो पाता था कि चार और शव पहुच जाते थे इस महामारी से जनमानस इतना बैपीत हो गया था कि वह नगर छोड़ कर अपने रिष्टेदारों पैने जगा शरन लेने को मजबूर हो गए थे तब यह कन्या ने महा हुलका देवी का रूप लेकर एक भक्त को दर्शन दिये हुलका की महामारी को दूर करने के लिए हमारी विधाई करें तो सभी को इस महामारी से निजात मिल जाएगी तब इसे ये परंपरा हर तीसरे वर संपन की जाती है करूंगा मां को फिर इसके बाद इसको मैं परसाद बित्रन करूंगा पूंच नगर में मां हुलका देवी की दब सोभा यात्रा विकत कई सेकुड़ा वर्सों पुरानी हिंदू परंपरा के अंतरगत सभी धर्म के लोग बहुत सुरत्दा और भाव के साथ शाकुड़ा वर् डूला ब्लका देवी से होते हुए उनका नई बस्ती में पुराना मंदर वहाँ पर कहुंचता है उसके बाद रहा की परंपरा के अंतर मांतिची के यहांसे उनकी दिलिया इत्यादी जो बिदाई में संभकरी आती है उन्हीं के इहांसे आने के बाद बिदीवदलाला अजसौन मंदर से गौखिलयणिगर कौशं से ये बब मा की बिदाई की यातरा रारम होती है, जो इस हिंदु परंपरा के अनसार बिकत वरसों से ये बहुत भबर रूप में मनाई जाती है, जिसका प्रमाड ये लाखों लोग इस यात्रा में सामिल हैं जिसका प्रमाड से पबलिक दे रही है यहां कोई धर्म, कोई जाती, कोई मजब आपस में सबी लोग मिलकर ये भब मा की विधाई का कारक्यम मनाते हैं शोबह यात्रा, बजरिया अक्षेतर के लाल हरदोल मंदिर से प्रारंब होकर नगर के अंतिम छोर पर अवस्तित माहुलका देवी के मंदिर तक जाती है इस पूजा में तांतरी का नुष्ठान भी संपन किये जाते हैं, बली, देने की प्रथा भी है जो महिला मा के दर्शन करने जाती है, वा महिला बिना श्रिंगार के दर्शन करती है इस पूजा में सुरक्षा वेवस्ता संभालने के लिए कोच पुलिस के साथ जन्पत के कई थानों की पुलिस वे आर्पिएफ के जवान भी मुस्ताद रहे नगर में जगे जगे लंगर वित्रन का आयोजन भी किया गया, जिसमें लाखों श्रत धालू ने लंगर को च्छका इस लंगर वे अगनूटा परसाद देखने को मिला, शायद किसी को देखने को नहीं मिला होगा पुंदेल खनकी तिहास में पहली बार विशाल डेट कुंटल का एक मीठा समोसा बाहर से बुलाए गए करीकरों दोरा तयार किया गया डेट कुंटल का समोसा परसाद भक्तों को बाटने के लिए बनाया गया था इस समोसा को देखने के लिए भी अफार भीड उमरती नजर आई ये कौच नगर की एथा से कुजा है और 105 साल पुरान ये पूजा है इस पूजा का महत है जब कौच नगर में महामारी बीमारी फैली थी तो पूरे कौच नगर के लोगों ने माई से प्राध्णा की कि इस कौच नगर की बीमारी को दूर करो तब ही उनकी पूजा के बाद आज तक इस कौँच नंगर में हमारी नहीं फैली है और हर तीन बर्स के बाद इस पूजा का आयोजन होता है और पूरे कौँच नंगर के जंजन बच्चा, माताएं, बहनें, प्रोज और इस नंगर का कोई भी वेक्ति कहीं बाहर, कानपोर, लखनगपूरी देश में कहीं भी होता है तो इस पूजा में सामन होने के लिए निश्चित आता है और ये पूजा हरदौल लाला की बजरिया से सुरू होती है और ये पड़री माता हुलका माई के मंदर तक जाती है तीन-चार किलूमीटर की पूजा रहती है कौज नंगर का पूरा जन्मानिस, मतलब हजारों की संक्या में यहां उपश्थे दाते हैं और विशेचता इसमें यह है कि माताएं कोई में माता बहन सिंगार ने करती है खुले बाल आती है इस पूजा में और पूजा बढ़े सिर्धा के साथ सब लोग उनका दर्सन करते हैं उनकी बिदाई करते हैं और इस पूजा का यह महत्त है और उस दिन से आज तक इस कोई महामारी ने पहली है इसलिए इस पूजा का महत्त है